Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे BODY MASS INDEX के बारे में। तो BMI क्या है और किस तरह से हम किसी भी पर्सन का BMI जो है वो फाइंड कर सकते हैं, वो हम जानेंगे ये VIDEO LECTURE के अंदर डिटेल में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for be in 2.7 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें। iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है वो समझिए BODY MASS INDEX के बारे में। तो BODY MASS INDEX को BASAL METABOLIC INDEX भी कहा जाता है और कुछ जगह पे आप BASAL MASS INDEX ये भी देखेंगे एज अ BMI। तो जो अलग-अलग पॉपुलर हेल्थ मैगजीन्स होते हैं, फिटनेस सेंटर्स होते हैं, वहाँ पे ये BODY MASS INDEX वगैरह की बात होती है और ये जो है वो एक डायग्नोस्टिक फीचर भी बनता है अलग-अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स के लिए। तो वो भी हम जानेंगे आगे वीडियो के अंदर। तो BODY MASS INDEX जो है वो, अ, फाइंड आउट करना काफ़ी ज़रूरी है, because जब भी आप कोई फिटनेस सेंटर्स वगैरह ज्वाइन करते हैं, जिम वगैरह ज्वाइन करते हैं, या फिर आप कोई ऐसा पर्सनल ट्रेनर जो हायर करते हैं एक्सरसाइज वगैरह के लिए, फिजियोथेरापी वगैरह के लिए, और समझो कि आपका बॉडी वेट काफ़ी ज़्यादा है और उसको कम करने के लिए आप इस तरह के अलग-अलग रेमेडीज़ वगैरह कर रहे हैं, तो उस वक्त ज़रूरी है कि आपका BODY MASS INDEX कितना है वो फाइंड आउट करना। तो यहाँ पे जो बाजू में आप टेबल देख रहे हो उसके अंदर आप देख सकते हो कि अलग-अलग कैटेगरीज वगैरह लिखी है और सामने BMI की जो है रेंज वो लिखी हुई है। तो यहाँ पे आप ऊपर एक फॉर्मूला देख सकते हैं कि BMI is equal to weight divided by height. पर यहाँ पे कंडीशन लिखी है वो आप देखिए कि वेट जो है वो आपको लेना है किलोग्राम के अंदर और हाइट जो है वो मीटर स्क्वायर के अंदर आपको लेनी होती है और उससे जो आपका रिजल्ट निकलता है वो कहा जाता है BODY MASS INDEX या फिर BASAL METABOLIC INDEX भी उसको कहा जाता है। तो BODY MASS INDEX is a simple calculation using a person's height and weight कि किसी भी पर्सन की हाइट लेनी है, उसका वेट लेना है और ये फॉर्मूला को यूटिलाइज करके हम उसका BMI जो है वो निकाल सकते हैं। इवन आप भी आप खुद का BMI जो है वो निकाल सकते हो और जान सकते हैं कि आप कौन से कैटेगरी के अंदर आपका वेट या फिर आपकी हाइट के अकॉर्डिंग टू आपका BMI रहता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो नॉर्मल की जो रेंज होती है BODY MASS INDEX की वो रहती है खासकर 18.5 से लेकर 25 के बीच में, कि जो नॉर्मल, अ, कंडीशंस जिसको हम कहेंगे।
तो BMI की जो फार्मूला आपने जान ली, बट यहाँ पे खास कंडीशन हमेशा ध्यान रखिए कि वेट जो है वो किलोग्राम यूनिट के अंदर ही आपको यूज़ करना है और जो हाइट है उसके लिए जो आपको यूनिट याद रखना है वो है मीटर स्क्वायर। कि आपकी जो हाइट हुए, समझो कि आप सेंटीमीटर के अंदर मेज़र करते हैं कि आपकी जो हाइट थी वो है समझो कि 160 सेंटीमीटर आपने हाइट मेज़र की है, तो उसको मीटर में कन्वर्ट करने से हो जाएगा 1.6 मीटर जो है वो आपकी हो जाएगी हाइट। और आपको जो है वो उसका स्क्वायर निकालना है जब भी आप BMI वगैरह फाइंड आउट करें। तो जो आइडियल डेटा हम देखें BODY MASS INDEX के लिए, तो जो नॉर्मल की वैल्यू 18.5 से लेकर 24.9 जो है वो नॉर्मल BMI कहा जाता है। फिर जो पर्सन्स ओवरवेट होते हैं, मतलब कि जिनका वेट काफ़ी ज़्यादा है या फिर धीरे धीरे उनका वेट इंक्रीज हो रहा है, तो उनके लिए BMI जो है वो आएगा 25 से लेकर 29.9 के बीच में। फिर बात आती है क्लास वन ओबेसिटी के, यहाँ से भी समझो कि आपका वेट और ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है तो ओवरवेट से आप क्लास वन ओबेसिटी के अंदर एंटर हो जाएंगे और वहाँ पे आपका BMI जो है वो और ज़्यादा इंक्रीज होगा 30 से लेकर 34.9। फिर यही से भी समझो कि आप कंट्रोल नहीं करते और आपकी लाइफस्टाइल उसी तरह से कि जिससे आपका बॉडी वेट जो है वो इंक्रीज हो रहा है, तो BMI और बढ़ेगा और 35 से 39.9 तक जाएगा कि जिसको कहा जाता है क्लास टू ओबेसिटी। और फिर एक्सट्रीम ओबेसिटी हो सकती है कि अगर आप यहाँ से भी कंट्रोल नहीं करते तो ग्रेटर देन 40 आपका ओबेसिटी जो BMI आ सकता है, जिसको हम कहते हैं क्लास थ्री ओबेसिटी और एक्सट्रीम या फिर सीवियर ओबेसिटी भी जिसको कहा जाता है। तो ये अलग अलग कैटेगरी में पड़ता है। तो यहाँ पे ध्यान आपको ये रखना है कि जब तक नॉर्मल है तब तक सब सही है, बट समझो कि आपका वेट थोड़ा सा भी इंक्रीज हो रहा है तो तुरंत उसको कंट्रोल करवाना काफ़ी ज़रूरी रहता है, वरना ये कंटिन्यूसली जो है वो वेट इंक्रीज होने के कारण आपका BMI जो है वो इंक्रीज हो सकता है। तो यहाँ पे आप देखो कलर से यहाँ पे सिंपल आपको समझाया गया है कि जो येलो वाला जो पोर्शन है वो ओवरवेट का पोर्शन है, फिर अंडरवेट के लिए जो है कि आपका वेट काफ़ी कम है तो वो ये ब्लू कलर वाला है और ग्रीन वाला जो है वो नॉर्मल दिखाया गया है। तो येलो से समझो कि आप कंट्रोल करते हैं आपकी लाइफस्टाइल को, तो वहाँ से आप ग्रीन पोर्शन में फिर से आ सकते हैं कि आपका BMI नॉर्मल की रेंज में आ जाएगा। बट समझो कि आप येलो जोन में है और कंट्रोल नहीं करते तो आगे जाके ये लाइट रेड और फिर यहाँ से डार्क रेड की ओर जो है वो बढ़ सकते हैं, जिसको कहेंगे हम ओबेसिटी या फिर एक्सट्रीमली ओबेसिटी की ओर आप आगे बढ़ सकते हैं कि जिससे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं ओबेसिटी रिलेटेड। इवन जिनका वेट काफ़ी कम होता है तो वो अंडर वेट की कैटेगरी में आते हैं तो उस वक्त भी काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस वगैरह होते हैं। तो इस तरह से कैटेगराइज होता है BMI based on a weight and height. तो body mass index is a simple calculation using a person's height and weight and the formula of BMI is kg divided by metre square. तो ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखनी है और जिससे आप BMI जो है वो निकाल सकते हैं। तो अब बाजू में जो आइडियल टेबल लिखा है वो हम समझते हैं कि नॉर्मल तो मैंने आपको समझा दिया, बट जो माइल्ड थिननेस, माइल्ड थिननेस मतलब कि आपके बॉडी के अंदर थोड़ा सा पतलापन है, मतलब कि वेट थोड़ा कम है, तो जिसको माइल्ड थिननेस कहा जाएगा। तो माइल्ड थिननेस के अंदर BMI होता है 17 से लेकर 18.5, फिर मॉडरेट थिननेस के अंदर 16 से 17 जितना होता है, और सीवियर थिननेस मतलब कि आपकी हाइट के कंपेयर में आपका वेट बहुत ही कम है, तो वो कंडीशन को कहा जाता है सीवियर थिननेस। तो उस वक्त भी आपको ज़रूरी होता है कि आपका वेट जो है वो थोड़ा बहुत इंक्रीज़ करवाना और उसके रिलेटेड जो है वो आप फिटनेस सेंटर्स में जाके या फिर योगा मेडिटेशंस वगैरह करके भी वो वेट इंक्रीज़ करवा सकते हैं। साथों साथ हेल्दी डाइट, डाइटिशियंस को भी आप कंसल्ट करके प्रॉपर हेल्दी डाइट्स वगैरह ले सकते हैं कि जिससे आपका वेट जो है वो इंक्रीज़ हो। तो ये हो गई जब वेट कम होता है तब प्रॉब्लम। फिर वेट समझो कि इंक्रीज होता है तो उस वक्त BMI इंक्रीज होता है, तो ओवर वेट के अंदर वो है 25 टू 30, ओबेसिटी के अंदर 30 to 35, obesity class 2 and class 3 की जो अभी हमने सीखा था BMI के आइडियल डेटास के अंदर। तो कुछ जगह पे पॉइंट्स में भी डेटा दिए होते हैं तो दोनों आप कंसिडर कर सकते हैं कि कुछ जगह पे आपको 25 से 24, 30, 29.9 ऐसा भी लिखा हुआ देखने को मिलेगा, या फिर 18.5 से लेकर 24.9। तो ये भी डेटा सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर। तो why BMI is recorded, BMI को हम रिकॉर्ड क्यों करते हैं? तो BMI से हमें पता चलता है कि आपकी बॉडी की कंडीशंस कौन से प्रकार की है, कि नॉर्मल है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट समझो कि इस तरह से नीचे जाता है तो भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, और वेट इंक्रीज होता है तो ओवर वेट ओबेसिटी के प्रॉब्लम्स होते हैं। तो हाइट और वेट जो है उसको प्रॉपर जो है मेंटेन रखना ज़रूरी है। उसमें हाइट तो जो है वो कुछ एजेस के बाद इंक्रीज़ नहीं होती, बट फिर आपको कंट्रोल करना होता है सिर्फ वेट कि आपका जो वजन है जितना आपके कंट्रोल में रहेगा उसके अकॉर्डिंग टू जो है वो आपका BMI भी प्रॉपर नॉर्मल की रेंज में रहता है। तो किस तरह से आप BMI रिकॉर्ड करोगे अपना, तो सबसे पहले आपको जो है वो अपनी हाइट मेज़र करनी है और उसको कन्वर्ट कर देना है मीटर के अंदर। फिर फाइंड आउट करना है आपका weight using a weight balance in kilogram unit. फिर BMI की ये जो फार्मूला है उसको यूज़ करके जो है वो आपको BMI find out करना है। तो सिंपल एक एक्सरसाइज आप कर सकते हैं कि समझो कि किसी पर्सन का वेट जो है वो 70 किलोग्राम है और उसकी हाइट जो है वो 1.6 मीटर है। तो ये डेटा को यूज़ करके जो हो आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि पर्सन का BMI जो है वो कितना होगा। इवन आप अपना खुद का भी BMI जो है वो निकाल सकते हैं ये फार्मूला को यूज़ करके। तो वेट जो है वो आपने ले लिया 70 किलोग्राम के अंदर, हाइट 1.6 मीटर, बट ज़रूर याद रखिए कि इसका करना है स्क्वायर। तो 1.6 का स्क्वायर करके आपको करना है डिवाइडेड बाय 70 करने, तो जो भी आंसर आएगा वो रहेगा आपका BODY MASS INDEX. तो यहाँ तक हमने सीख लिया प्रोसीजर्स। अब कॉम्प्लिकेशन समझिए कि अगर किसी पर्सन का BMI हायर है तो उसके कारण जो है वो कुछ टाइप के कैंसर्स हो सकते हैं, कार्डियोवास्कुलर जो सिस्टम है, सीवीएस रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं जिसको कहते हैं हम हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम होना। फिर और टाइप टू डायबिटीज़ आपको हो सकता है कि ये जो डायबिटीज़ के जो शुगर का लेवल इंक्रीज होता है वो हो सकता है। गैल ब्लेडर के रिलेटेड जो है वो डिसीज़ हो सकती है आपको। ब्लड प्रेशर जो है वो आपका इंक्रीज हो सकता है। हाई कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी के अंदर जमा हो सकता है कि जिसके कारण हाई कोलेस्ट्रॉल रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स एंड कॉम्प्लिकेशंस होते हैं वो हो सकते हैं। ऑस्टियोआर्थराइटिस हो सकता है कि जो जॉइंट पेन वगैरह की कंडीशंस वगैरह हम कहते हैं। स्ट्रोक हो सकता है ब्रेन के अंदर कि यहाँ पे आप देखो कि ब्रेन स्ट्रोक का जो प्रॉब्लम है वो हो सकता है आपको अगर BMI जो है वो कम्प्लीटली इंक्रीज हो रहा है, वेट इंक्रीज हो रहा है और ओबेसिटी के अंदर आप जा रहे हैं। और कुछ पेशेंट्स को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स भी होते हैं। ये खास समझिए कि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम के कारण यहाँ क्या होता है, कई बार स्लीप एपनिया जैसे प्रॉब्लम होते हैं कि जिसके अंदर जो है वो कई बार ब्रीथिंग जो है वो टेम्परली बंद हो जाती है और फिर फिर से स्टार्ट भी हो जाता है।
तो ऐसे प्रॉब्लम्स के कारण कई बार जो है वो स्ट्रोक आ सकता है आपको, रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है और और भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो हो सकते हैं। तो अब बात आगे आएगी कि BMI को हम रिड्यूस कैसे करें। तो सबसे पहले जो उसके रीजंस होते हैं वो आप कंट्रोल में ला लेंगे कि BMI इंक्रीज होने का एक रीज़न बनता है सेडेंटरी लाइफस्टाइल। कि ये वाले कार्टून में आप देख सकते हैं कि ये जो पर्सन है उसकी जो लाइफस्टाइल है जिस तरह से कि वो लाइफस्टाइल के अंदर ना ही कोई एक्सरसाइज है, अनहेल्दी डाइट है और पूरा दिन समझो कि पर्सन इस तरह से एक ही जगह पे बैठे रहता है और कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं है कि जिससे जो एनर्जी वगैरह यूटिलाइज हो बॉडी की और फैट भी कम हो, ऐसी कोई भी एक्टिविटी दिन में नहीं होती जिसको हम कहते हैं सेडेंटरी लाइफस्टाइल। तो ऐसा होने से BMI इंक्रीज होता है। तो ये जो है वो आपको कम्प्लीटली करनी है अवॉइड कर। सेडेंटरी लाइफस्टाइल आप अवॉइड कर दोगे तो BMI जो है वो रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो वो किस तरह से कर सकते हैं? तो टेक अ हेल्दी डाइट। तो सबसे पहले तो हेल्दी डाइट लेना है आपको कि जो हमारे जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, हेल्दी पका हुआ जो खाना होता है वो सब आप अच्छे से लेते हैं तो आपकी जो डाइट है वो प्रॉपर होने से BMI रिड्यूस हो सकता है। अगर आप स्मोकिंग वगैरह करते तो उसको क्वाइट कर देने चाहिए कि जिससे भी ये प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। साइकिलिंग जो है वो एक सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है कि cycling is the best exercise ऐसा कहा जाता है, तो आपको जो है वो साइकिलिंग करनी चाहिए। सेल्फ होम एक्सरसाइज की यहाँ पे आप देखो कि जो फैमिली है वो अच्छे से घर पे ही एक्सरसाइज कर रही है, तो वो भी आप एक अपना शेड्यूल बना सकते हैं सेल्फ एक्सरसाइज का घर पे। फिर अगर हो सके तो आप जिम वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं, फिटनेस सेंटर्स वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं या फिर योगा वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं कि जिससे आपका जो है वो लाइफस्टाइल जो है वो प्रॉपर हेल्दी हो जाए। And maintain the proper sleep cycle कि जो प्रॉपर जो एट घंटे की जो हम नींद की बात करते हैं पूरे दिन में, तो ट्वेंटी फोर आवर्स जो पूरा हमारा दिन रहता है उसमें से एटलीस्ट एट आवर जितनी आपकी नींद जो है वो होनी चाहिए कि जिससे आपका जो बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म भी सही रहता है और जिससे ये वेट इंक्रीज़ होने के या फिर BMI इंक्रीज़ होने के प्रॉब्लम नहीं होते। तो इस तरह से आप BMI को जो है वो रिड्यूस कर सकते हैं। तो ये था हमारा special video lecture about the BMI। Thank you for watching. Join कर सकते हैं हमारे मोबाइल एप्लीकेशंस के अंदर कि जहाँ पे Android user Android app download कर सकते हैं, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और जहाँ पे आप एक्सेस कर पाओगे STUDY MATERIAL को, TEST SERIES and VIDEO LECTURES को PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ज़रूर से डाउनलोड करिए PHARMAROCKS। Good luck and all the best.